सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियो के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पर क्लेक करें असराम लेकर्म, खुश्याम देट सुब अखेर, तमाब देखने वालों का प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूँ आपका मिस्वान मामरियासर बड़े खास आज शक्सियात हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगी, आज उनसे भी हम गुट्गू करेंगे और इसके लावाब आपके मसाले के उपर तो गुट्गू हमारी रहती है, आपकी कॉल्स का सिलसला भी इन्शाला आगे जारी रखेंगे लेकिन इस वक जो शक्सियत हमारे साथ यहां पे मौजूद हैं सबसे पहले उनका तारुफ आपसे करवाओंगा और उसके बाद गुट्गू का आगास करेंगे, इल्मी अद्भी खिद्मात आपकी बड़ी है, इस दिलसले में बड़ी आपने काम किया है, किताबों की हमारे महमाने, उन्हें भी खुशाम मितना हूँ, डॉक्शा, आपका भी बहुश्चा अप्रोग्राम में तश्रीफ लाए, दोनों महमाने, मैं सबसे पहले तो किताबे, बहुत सारे अफसाने मेरे सामने रखे हैं, मैं दस किताबे अब तक कि आपकी आचुनी है, जो कि मे साइन में हम पाकिस्तान आ गए, और फिर हमने सेंजुजफ से अपनी तालीम हासी की, तो जब वन आई वोज इन सिक्स्त क्लास में में थी, तो उस वक्त मैंने अपनी एक कहानी दार लिशाद लाहुर से फूल रिसाला बच्चों को निकलता था, जी, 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 तो मैंने उ मास बिंड मिल ट्रांसलेशन करके भेजी थी, तो वो मेरी छपी, उसके बाद में फिर वो ऐसा हुआ के हौसला वजाई हुई, और वो लिखते ही चले गए फिर, तो फिर मुक्तलिफ स्टूडेंट्स पे लिखा, मैंने मेडिसन पे मजामीन लिखे, स्टूडेंट लाइफ में भी लिखे, खवातीन के मसाइल पे भी मैंने लिखा, नाइटीन सिक्स्टी फाइव में मैं जब मैंने सेंट जूजफ कॉन्वेंट हाई स्कूल से, माशाला मैट्रिक किया, फिर कुछ और इंटर मैंने जुबैदा कॉलिज हैदराबाद से किया, तो जब मैं महां हैदर फाइव से, और यह वक्त हो गया, मैं माशाएलल्फ में प्रणी नहीं जब्स लिखना, मैंने कभी नहीं चोड़ा, माशाएलल्ह अच्छा, अपनी तमाम तर जिम्मेदारीयों, अपनी तमाम तर मैडिकल की पढ़ाई, अपने बचों की परवरिष माशाएल्लह, अपने घ को देखना फिर 73 में पढ़ते पढ़ते मेरी शादी हो गई माशेलला डग साथ और हम लोग माशेलला जो है तो शादी के बाद इतने फरागत थी के लिखने का मौका मिल गया पिर आप डॉक्टर भी थी ये ये इस ऑफ कॉर्स बट यू शुड़ एफ टेम्टेशन और यू अपने इतना लिखा है तो बस हमाँ अपने लिखते रहें मुक्तलिफ सेविंटीज में डाइजेस्ट आए उससे पहले में हूर, बानो, जैबननिसा, जाम नौ, इन सब रिसालों में मैं लिखती रही हूं और माशेलला मेरा छपता रहा और एक मुझे ये भी इजाज हासल है कि कभी मैंने किसी चीज़ की फोटो कॉपी रखी नहीं है, इतना वक्ती नहीं होता था और वो जो माशेलला भेजा वो छपा मेरा, माशेलला, तो ये किताब की शकल में अफसाना तयार करना, इसके लिए बकाएदा एक राइटर को सोचना पड़ता, कैसे ख्याल आया, क ख्याल यू आया कि ये मैं अपना मटेरियल एक तो आपके पास होना चाहिए, जी, तो जब हम शादी से पहले ही हमने एक टीन का संदूख ले लिया था लिना, बॉक्स और उसमें हम अपनी सब सेविंग्स रखते रहे, रखते रहे, जो लिखते रहे, सेफ करते रहे, अब जो आई में, माशाएलला कंसल्टन्ट स्पेशलिस्ट है, अबर्स वेल्स में, यूके में, और चोटे बेटे की पी जब शादी हो गई, तो माटेरियल मेरा बहुत था, पिर डॉक्टर साब ने कहा कि तनवीर अब तुम अपना माटेरियल निकालो, तो हम लोग शाया करते अब जो वो माटेरियल निकला ना माशाएलला डक्साब समझे, कि मेरी दो-तीन किताबیں चपेंगी तो वो जाए, माशाएलला मैंने तो दो-सा राइटिंग्स की थी, तो फिर ये हुआ कि पर ये मेरी पहली किताब जो ये जनजीरे है ना माशाएलला, फिर हम ने ये चाब नहीं होता ना सोचने का, मुझे कागस फलम दो, मैं लिखना शुरू कर देती हूँ, खुद ही कहानी बन जाती है, मैं किलिनिक पे बैटी हूँ, डॉक्टर बनने के बाद है, मरीज नहीं है, तो कहानी बन गई, अच्छा, फारे वाकात में, मैंने घर को कभी नहीं, माशा को मेरी बहुत से कहानियों में, मेडिकलगा जरूर मेंगा, बेको थीख हैं, अगर इक मेडिकल प्रोफेशन में बन्दा नहीं है, तो वार्ड के बारे में, नार्सों के बारे में, डॉक्टर के बारे में, तो कुछ भी डिस्पले नहीं कर सकता, नहीं, एक आम ले मैं ना या कोई और भी हो, मगर हमारी क्योंकि वहाँ पांच साल थाहिए, हमने पांच अल्ली बेज़ज और पांच अपने बेज़ज देखे, तो उसमें मेरी कहानियां वड़ी इंट्रेस्टिंग है, मैंने सब उन्हें पे वो किया है, अपने स्टोरीज में बयान किया है, हार्ट स्टोरीज है मांशाला समीर तो और दूसरे है के फिर जब हम प्रैक्टिस में आए तो प्रैक्टिस में भी बहुत सारी स्टोरीज थी इसराउंडिंस में यू शुड है औप्जरवेशन मुशाइदा आपका होना चाहिए कि आप ने क्या देखा हो क्या करें फट्स करें मैरे यह कहानी ए मेरी एक कहानी यह मेरे बचपन की यादों की कहानी है का कि यह सरकस वाली औरत की कहानी आपकी वह मेरे दिमाग के किसी कोने में थी जब आट नौ साल की ती तो यह दो किर्दार जो थे वह मेरे पास थे फिर अब जब मैंने लिखना शुरू किया तो इनको इसमें डिप्रिक्ट किया है वाँ ठीक है डॉक्टर शाब का साथ कैसा रहा है और डॉक्टर साथ तो माशाला पुद्ध तो बहुती लबनी इंसान है वही उस देगें डॉक्टर साथ के बगार तुम्हें यह कुछ भी नहीं कर सक हैं और दो अजारा अठारा तक मेरी फाइव हो गए तो हमारी फिर उसकी फाइव की इजरा सहरे मनी होई है यह उसकी तस्वीरे हैं बेलको बेलको जबर्दास चीज़ हां जी यह उसकी इजरा सहरे मनी की वह हैं उसके बाद में फिर हम लिखते रहे दो हजार अठारा के ब फिर हमने अभी नौ नुह तारिक को नौ फेबरेटी को 5 किताबों पूर मेरी तो इतने अ कर 粉ारों ना पूसलिड़ के मेरत दुनिकाने मेरे लिकतान वाद नोवेलो गारेच कि पृसलों novel पढ़े और वो पिछली स्टोरी भूल जाए किया था अच्छा नोवल राइटिंग में आज कत्या किलामी की माज़ात कि अब बड़ी changing आ गए अब जो हम novels पढ़ते हैं उसके अंदर जो लफाजी वो इस्तमाल करते हैं जो करते हैं वो ये modern era को देखते हुए है जिसमें अं नहीं रहे हम 65 से लिख रहे हैं आपको हमारी कहानियों में 65 से लेके अब तक का कल्चर मिलेगा मेरी 2019 तक भी कहानिया चपी हैं और अब और में लिख रही हूं मगर ये कि मैंने कभी भी इस قسم का बेहूदा नहीं लिखा जो आजकल नशर हो रहा है जी वो तो ड्रामा इशक को सुधारना है हमारे बच्चों को बिगाडना थोड़ी ये बेछी है तो ये चीज और ड्रामे वाले कभी प्रोच करते हैं कि कोई इस स BBQ वूज़ा बना दी के को लिख दी है और मेने तो सिक्स्टी फाइव से लेके अबही 2016 तक आप मरे सालों में सारी जिन्दगी लिखते रहे नोबडी नोज यूज यू अन्लेस एंटिल यू बिरिंग यू बुक आप किताब लाएं पिर आपकी पहचान है और मेरी बड़ी होसला वजाई भी माशाएलला जब मेरी पांच किताब उन्डी सेरिमनी भी माशाएलला बड़े अच्छे-च्छे स कार साहब थे और उन्होंने मेरे ऑनर में वो पांच पहली किताबों का इजरा सेरिमनी जो आप में तस्वीर हैं बलकुल और अभी भी उन लोगोंने मेरे ऑनर में की जो नौ फरवरी को थी माशाएलला तो मैं बहुत खुश हूँ और सबने जो मुझे फीट बैक दिया वो आप जो है वो जिस तरह की राइटिंग आजकल हो रही है जिस दो ड्रामाई शकल इक्तियार की गई है उस से जरा से हट कर रहो तो यह सबसे ज्यादा मुझे अभी किजी ने कहा कि आप नौविल लिखें जी तो मैंने नौविल मेरे लिखें ज़र वो सार सार ज़र दो चल करने बैठता है जो हम पहले वीउ करते थे जियू हम पहले वीउ करते थे अब हसीना मोहिन ट्रामें हिट साथ में पूरी काहनी है जो है और दूसरे ही यह कि अब क्या है अब ही जो एक ड्रामे ने 67 कौरोड कमाई हैं मैं उससे सहमत नही हूं और अब तो आप के यह अब तो आपको पता है कि जब हमारे हैं कोई चीज चल जाती है नॉवल राइटिंग के अंदर भी जब ये सलसला शुरू गुआ था जिसके अंदर ये कमर्शल काटर आया था तो फिर तो हर किसी ने उसी तरह लिखना शुरू कर दिया हम नेरायटर तो लिखी है, इसे अंदाज मेरे हाँ तो नेयों की बात दूसरी अब हम तो पुराने हैं हम उसस्टाइल पर जा नहीं सकते हम इतनी बेगार्ती पर जा नहीं सकते हैं हमारे कलम से इतनी बेहुदा बाते निकल नहीं सकती है हमें माशरे को सुधारना है, अल्रेडी बहुत बिगाड है, अल्रेडी हमारा कल्चर ऐसा है, ना बच्चे बाप की सुनते हैं, ना माँ की सुनते हैं, और माबाप बिचारे ऐसी बेवस बैठे होते हैं, और यह हमारा कल्चर जो ज्यादा खराब हुआ है, यह नेट्स के मार और वो फिर खराबी हो गई ये लड़के लड़कियों के माशरा कहा जा रहा है और दूसरी बात ये हुई है कि रीडिंग का जो माटीरियल है वो कोई नहीं पढ़ता है मैं ये ही ही सवाल भी मेरे ही है क्योंकि आज गल तो इंटर नच्रों का गार है हर को इंटरनेट के जरियरे कceğiz पढ़ ने और देग भी लेता है तो ये अरज़ान भी अपर पहुत है तो रीडिंग तो देखिय Да का है अब आप इम्तिहान ले लीजिए, इम्तिहान भी अब वो बेस हो गए है, बिलकुल आप शॉर्ट क्वेश्चन्स दे देते हैं, जब हमने पढ़ा, और डाक्टर साब ने पढ़ा, हम दोनों ने तो भई, एक्चुल बॉडी पे डाइसेक्शन किया है, हमने तो असली बॉड मेडिकल की पढ़ाई में भी बहुत फर्ख है, हमारे जो प्रोफेसर्स थे, इवर डिवोटी, वो डिवोटी थे अपने काम में, उने हमें जो कुछ भी सिखाया, आज हमें अलहम्दुलिल्ल्ह इस बात की खुशी है, कि हम हाथ रख के मर्ज बताते हैं, और आज कल के जो स्टूटेंस पढ़ा के निकल रहे हैं, जी, विद डियो अपालोजी तो एवरीबडी, आई डोंट नो, कि वो उनको तो यह भी नहीं पता के वेर इस लिवर, वेर इस स्प्लीन, और वेर इस पसलियां, जी, और हाव तो ऑसकल्टेट, ऑसकल्टेट कैसे करें, क्रेपिटे कराची से लड़कियां करीम चुनी जाती थी, तो माशय अलला से मैंने जब मेरा 67 मेडमेशन होए, तो आई वस अन दी टॉप लिस्ट अफ सेकंड, सेकंड नमबर था मेरा, माशय अलला, इतने नमबर लाए थे, और हमारा दाखला हुए, 17 लड़कियां, 15 कोईटा से आती तो हमाई टोटल 32 लड़कियां और एक दो बाहर से, 32, 35, 90 लड़के, तो कितनी अच्छी पढ़ाई होगी, हमारे बेज़े में आपर लिम, लोवर लिम, स्टमक, बरेन, ये सब में हम लोगों को पढ़ाया जाता था, एक्जाक्ली, बल्कु चीग है, डुक्श अब कैसा र पाटनर लिखने वाला आप खुद माशाला आपको जो हो, ये अपना लिखती थी, और लिख के मुतादी रिसालों में भेज़ देती थी, ठीक है, तो में देखता था, तो मेरे दिमाग में तो ये था, कि भई एक राइटर जो लिख रहा है, वो जब जा रहा है प्रिंटि वाले छाप रहे हैं, तो इसका मतलब ये है के काबलियत बहर तो है, बहर को ठीक है, तो मैंने इनके लिखने लिखाने में कभी कोई इतराद नहीं किया, नहीं मैंने इनको डिस्टर्ब किया, बलके कहना चाहिए, एक तरीके से खामोशी में भी एक बहुत बड़ी यस होती है, खामोशी है, अपना फुद इधार होता है, बैकर, तो इन्हों ने ये समझ दिया के मुझे इसमे कोई इतराद नहीं है, तो ये लिखती रहीं, तो बहर तो हमारा जो हमारी लाइफ जो है, मैरेड लाइफ, अलम्दो बहुत अच्छी गुदरी, और बिलकुल ठीक है, ह इसा कि इन्होंने बता दिया है, मैं रिपीट नहीं करना चाहूँगा, सारे वेरी वेल कौलिफाइड है, जाहर है, इनके बगएर इटेंशन के, वो इतना ज्यादा तवज्य पढ़ाई में नहीं नहीं दे सकते थे, इन्होंने अपनी पढ़ाई, लिखाई का पूरा इड पांच साल सीनियर भी था, वही मेरा है डिफरेंस है मेरे खाल में, तो मैंने हमेशा ही किया रहा ही है, कि जब ये, इनकी किताबों का से दिला आया, मैं फारिग हुआ सर्वीस से, जी, तो मैंने इनको कहा कि भाई, वह आपका मसहुदा तो होगा, इतने रिसाले आपके, व मजीद दो किताबों का मसहुदा और तयार होता था, माशाला है, तो मैं वो दुबारा बुला कि प्रिंटर्स को कहता था, बहर तो ये है कि चुके मेरे तालुकात थे, अलहम्दोरी लिए अच्छे, पब्लिशर से और इंचे इसलिए मुझे कोई किताबें प्रिंट कराने परिशानी नहीं हुई और इंकी किताबें बहर तो प्रिंट हो गई फिर ये हुआ कि पिछले साल इनों ने जब कहा कि ये इसका कोई सरिमनी होनी चाहिए, मैंने पांच किताबें आ गई है, तो मैंने प्रेस कलब में कहा, तो चुके मैं पहले से भी टी-वी बगरा में और इसमें और कॉलमी स्थू में कॉलम भी लिखता था में, अपने डाक्टरी के भी और वैसे सोशल भी, तुमाम तो ये है कि अल्हम्दिल्ला थोड़ी मेरी दौा सलाम तो थी, तो मैंने फिर ये प्रेस कलब में रेंच किया, इनका वो, तो इनका वो हुआ, ये बेतर, अच् में पर्मनिन्ट आज कल आँचली में लिखती हूँ, तो उनका जो अफ़क गुरूप है, तो वो, मैं उसमें पर्मनिन्ट हूँ, मेरी दोस्त भी थी, बलके मुश्ता खेमत खुरशी साब की वाइफ, हमारी टेली फूनिक दोस्त थी, हमने उनकी शकल भी नहीं देखी, औ हम उनसे टेली फूनिक हमाई दोस्ती थी और मुझे वो इंतिकाल से पहले तक भी कहती थी, आज भी मेरे कानों में आवाज गुजती है, कि डॉक्टर तन्वीर तुम लिखना कभी नहीं छोड़ना, तुम अच्छा लिखती हो, तुम जरूर लिखा करो, तो बस वो अचान नफास अर्दू के एडवोकेट नसीम इहमत शाह साब ने, उन्होंने मुझे को ये, ये मुझे दिया, और ये आफाक शील्ड जो है, ये भी मुझे उसी वक्त दी गई है, ये भी मुझे दी गई है, उसी वक्त, अदब के हवाले से, तो मेरा जिन्दगी का पहला फंक्श पहला था, और सबने बड़ी हुसला वजाई की, इवन जिन्होंने मेरी रिव्यूज भी लिखे हैं, बड़े अच्छे हुसला वजा लिखे हैं, मार्शाला, मार्शाला जी, तो अब आगे क्या करने का इरादा रदा है, ये मैंने यूट्यूब चैनल अपना शुरू किया अरे जबरदासी, ये तो आपने बड़ा अच्छा काम किया है, तो यूट्यूब चैनल मैंने बेटा स्टोरी टेलिंग, स्टोरी राइटिंग से ना आफ कम टो स्टोरी टेलिंग, और नेरली सेवन्टीन कहानियां मैंने अपनी किताबों की, किसी और की ने, येस, वो मैंन ने लोट कर दी है, लिंक क्या है आपको इस पर लिंक मेरा है अच्छा तो आप डालेंगे तो मेरा लिंक फुल जाएगा, तो माशाएलला से मेरी सेवन्टीन कहानिया ठीक जा रही है, अभी अभी चप्वेस दिसंबर से शुरू किया है, वह तो मेरे माशाएला सिक्स्टी दी नहीं चाहिए क्योंकि वो ड्रामे से जादा आजकल वे लगा हुए इस इसमें उन्होंने कहा है कि आप जो है ड्रामाई तश्किल देखें, हमारी यादत नहीं है कि हम किसी के खुदी गले पड़ जाएं, जाओ जी हमारे ड्रामा नशर कर लो, वी आर नॉट तैप, क् वी आर प्रोफेशनली नाट, हमारा अदब से ना इनके ना मेरे, हमारा अदब का दूर दूर तालुक नहीं है, वी आर प्रोफेशनली डॉक्टर्स. वो ड्रामा जिसका भी आपने तसक्रा किया, उसके लिखने वाले जो हैं, वो माशाला हूँ फिल्मों गी कानियां. हमा कालिज में थे और ये भी थे, तो मिशाल वर क्या थे वो, आप शमा होल्डर थे, बैतबाजी में माशाला, इन्होंने कभी जब तक रहे, तो किसी को डॉमेडिकल कालिज में लेने नहीं दी वो ये शमा, तो ये तो माशाला शाहरी में बेतरीन है, तो ये मुझे करेगा, तो मैं बहुत लंबी-लंबी नौवलों की खाइल नहीं हूं, मेरे जो छपे हुए हैं, इन्हीं पर शॉर्ट स्टोरी के शक्र नहीं है, अच्छे खासे लंबे ड्रामें, एक एक गंटे का ड्रामा बनेगा, बन सकता है, बिलकुल बन सकता है, ठीक है, देखने वा दस किताबें मेरी छपी, मैंने, नौट इंटिस्टे इन सेल, मैंने, मैं फ्री बाट रही हूं अपने किताबें, ठीक है ना, जो पढ़ रहे हैं, वो फीड़ बैक दे रहे हैं, जो कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ खामोश बैट रहे हैं, मगर एक ऐसा वाकिया पेश आया हम को अपनी बुक्स दे दी हैं, वो खातून ने ले भी ली, तो लेकर वो चली गए हैं, कुछ दिनों के बाग में हमके हस्बंड आये, उन्हों ने कहा है, डाइक्पर साहब, आपने किस जाहिल को दे दी, मेरी बीवी को तो पढ़ना नहीं आता, मेरी बीवी तो बिलकुल य साइन वाइन करके उनके नाम की दे दी, तो अब वो क्या करती हैं, कि उनकी बेटी शायदी उनिवस्टी में पढ़ती है, जब उसकी छुटी का दिन होता है, तो वो महले की पांच-छे ओरते हैं, छे-साथ कलेक्ट करके, तो कह रहा था कि वो इस तरीका से कहानी सुनती है सब आपकी बैटके, तो मैंने का चलो ये भी एक अच्छी बात है, उस तरफ से मैं इसलिए आई, कि मैं स्टोरी टेलिंग की तरफ खुद क्यों नहीं आ जाओं, मैं स्टोरी टेलिंग खुद क्यों नहीं करूं, ताके देखें, फिर मुझे रिस्पॉंस बड़ा अच्छा अच्छा या, एक बिलाइंड औरत ने लिखा, अच्छा, शी इस माइफ एन, आई तिंक सो, मुझे उन्हों ने मुझे मेरे तीन पुराने अफसानों की फरमेश भी की, यूँके मैंने डाल भी दिये, एक डाल दिया, उसमें से दो आउड डालूंगी, और उन्हों ने का क आपने बहुत नोबिल काम शुरू किया है, क्योंके because we can't read, और बुढ़े लोग, अब वो डिजिटल अखबार ये पढ़ना बुढ़े लोगों के लिए तो कितना मुश्किल काम है, तो इसलिए मैंने बहुत शुरू किया है, मुझे अच्छा फीड़बैक मिल रहा है, अर्दू प्लेंट फॉर्म जो पाकिस्तान का है, उस पे मेरे दो तीन बेस्ट नोविल्स, पंदरा सो नोविलों में स्लेक्टेड हैं, जिन में एक अधूरा संजोग है मेरा, जो मैंने अपनी फस्ट कानी यूट्यूब में डाली है, और एक दीमक है, माशा अल्ला से और यह हैं बहुत सारी कहानिया, ठीक है, जो एक निशाल्ला आपके बहुत शुक्र गजारें कि आपने वक्त दिया, और इन्शालला आपके ये किताबे देखकर, हम ये दोई यही करते हैं, कि ये पढ़ने वालों की तादाद बढ़े सबसे पहले तो, और ये जो अच्छे अ ये ताट आप लिख आएंगे, ये वहाँ प्रोग्रम कि जा रहा है, हमें जाना है जी एक ब्रेक की तरफ, महमान और हमारे साथ महजूद होंगे, गुत्पूअगर और भी होगी, तो एक ब्रेक की तरफ जारा हैं, ब्रेक के बाद रापस आएंगे, आप देखते रहां, वेल्कम बैक जी आप देखने हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची और ब्रेक पर जाने से पहले जी गुफ्टगोव रही थी कुछ हमारे साथ राइटर यहां पर मौझूद थे और डॉक्टर तन्वीर यहां पर मौझूद थी बर्जबर्दस अफसाने उनके हैं उनको इन्शाला फिर प्रोग्राम में जरू मौझू करेंगे बहुत सारी बाते हैं उनके साथ अब और भी और भी करनी थी लेकिन महमान आज बहुत सारे हैं जल्दी जल्दी उनके बात कर करते हैं और अपने महमानों का तारूफ कराते हैं दिखाएए जी प्रोछ करेंडे हैं जल्दी il झा हैं जल्दी तु्त अ उनके नाम अबने महमान आजडना आझे हैं जल्दी 1 झाल आजडे सान्या तेन इसकाना चरते हैं चाहाँव साय हो आपिन । ठीक है जी पैकेज आपने देख लिया है जी और हमारे साथ शहजाद अली मौजूदे हैं आज बहुत सारे पैरिशन के पास हैं और ये वाल्ड एनिमल्स हैं वो उन्होंने पाले हुए हैं इससे पहले प्रोग्राम में आ चुके हैं और बहुत सारे बच्चों ने कहा कि जी को तुबारा सारा बुलाएं तो शहजादा आज मारे में आँ थांक्यू सुबारा से भग दिया और हमारे साथ तश्वीफ लाए और उनके साथ तश्वीफ रखते हैं अली करीम शहजाद है और यह इनके साहिबजादे हैं आपको भी वेलकम करूंगा बहुत शुक्रिया आप प्रोग्राम में आए, इसनेक्स लेकर बैठें में दरनी लग रहा है इसनेक्स से तो, पकी बात है, इकाटते वाटते दुनी, कैसे आपको शॉक हुआ यह तो बताएं, जरा साफ बाल में का लोग तुस्से डरते हैं, बचे गवराते हैं, आप इनको पकड़ के तस्वी पिर डर्नी लगा, पिर डर्नी लगा, कौन कौन से स्नेक्स पकड़े अपने? मैंने यह सेंबुआ, पाइटन्स, रैटिक, जर्बर्दास, और, ग्रॉन स्नेक्स, और, सबसे चा कौन से लगता है इसमें से, यह वाला, क्या नामें इसका, जिखाएं जरा कैम्रे के सामने, जिखें, जी बच्चा जो है, वो इसनेक्स पाला है, और यह बच्चा पकड़के जो है, वो अपने डड़ी के पास लेकर गए, डड़ी में के खुद माशालला क्यूंके इतने सारे उनके पास एनिमल्स हैं, उनसे तो हम बात करेंगे, फिर जी, और इसके लाबह कौन कौन करते हो, इनको भी, वो डड़ी करवाते हैं, जी ठीक है, डड़ी यह बताईए कि यह आज तो टर्टल भी आ गया है, और यह कौनची ब्रीड है जरा इसके बारे में बताएं, यह भी सेम ब्रीड है, अफ्रीकन सुलकाड़ा टर्टाइस है, पहले पोग्रम में में ले आए जी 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 तो मकर यह अडल्ट है, अच्छा सुभा हो गई है, इस ने चलना शुरू कर दिया, सुभाज में आगे है कि यह लाइव जा रहा है, प्रोग्रम तो अब पुड़ी मुवम्मेट आगई है, यह क्रोकोड़ बी आपके पास आगी है, जी क्रोकोड़ बी आपके तो यह बार आगया तो गाओवाले मार रहते हैं तो उतर एक मेरा दोस्त रहता तो उसने मेरे से कॉंटेक्ट किया, उसने अपने पास रख लिए फिर मेरे को इसने बिजवा दिया, जी कि यह चोटा बेबी है तो थोड़ा सा बड़ा हो जाए फिर आप छोड़ दीजेगा थोड़ा सा बहरा हो जाए, एक साल का ओनोजाएगा तो प्रियम अभी इसको फिर कीसे करते हैं ये खुद फीड करते हैं अच्छा उत ले लेत था खर नहीं होती, वीफ गे टे यह का लेता है आराम से थेうん घुन बड़ा पाइठन है यये तो पाई नाम इसका है, यह इंड बशन्हों सुझ नरीणेच्ष इसे इस्कूल में इस सकूल में इवरिणेश देने जाते नहीं कुछ पैंट्स ब्लते की हमारे बच्나ों से दूर रखेंड़ झाल टो तो बता है इसका इसको टॉसना करेंगी तो बच्चों को पता काइसी कशले के सिह रिवे ये झाँ कि Hai से एक्साट्ली बिल्कु ठीक ये नुण्न वेनरे से हैं थे सके अंदर से अनल जहनी उता है और हम एसे इसे तरहां च जब वालрам रहता है तहस्मां कर लेता है जब आपके घर पे आगे तो समझो ये प्या अच्छा तो पिर्ट पिर उड़ता है टीक है यह जोड़ा होता है वाल आगा तो प्रॉटिन इसका आपके घर में आगया आगे आपने घर की रूटिंग उसको देदी तो वाल नहीं रहता नहीं रहता है वह पैट हो जाते है बिल्कु ठीक है तो यह हर बंदा पाल सकता है यह सिर्फ प्षाद से अब हुआ हर बंदा तो इसे नहीं पाल सकता है हर बंदा यह हैं सूचता है, हाँ साब पाल ले, इसका खरचा कब मेरा किका LIVet ऐसके बारे एक पर आहिसमों है, प्प्र ही जानते हैं और मजीद पीछे एक बहुत बड़ी इगल भी रखी हुई है, वो भी अभी आपको दिखाते हैं, वो कैसे इनोनेजर वो ली है, तो एक छोड़ी सी बेक की तरफ जा रहा है, बेक के बाद बापस आएंगे आप देखते हैं, गुड मॉनिक राची झालो के जा बड़ Girl नाची आपको सानी में, मॉनिक राची आपको देखते हैं, इनो ओ aside judgments, पास सकते हैं, अभी की ठानी मॉनिक रछाओाओान, न passé की तरफ चु़刃 Sustainable realizar. वेल्कम बैक जी आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉनिंग कराची पे जाने से पले वाल डाइनिमल शेर वह आपको हर जगा नजर आ रहा है यह एक रॉकरडाइल यह वाल डाइनिमल है यह भी शेजाद साब ने जो है वह इसको पाला हुआ है यह आपने बताया कि यह रिस्क्यू में आपके पास आया था और फिर इसको पालना और फिर उसको चोड़ देना बड़ा मुश्किल काम होता की बड़ा लगा हो जाता है ठीक अब बियू कितनी होगी वैससे की इसकी तकरीबन साल की उमर है अच्छा सालबर का हो गया है यह असल में यह तो अपनी लाइफ गुजार सकते है आराम से मगर लोगों का वरोसा नहीं है यह मसला है कि पिर इसको घर में रखा जा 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 है यह अब भी भी में जा के छोड़ दूँ अच्छा उच्छा यह जा एल्जी यह एलिए इसकी तक्रीवन है आर आ एक मंस इसकी एज यह बच्चा है और यह और भी बड़ा होगा यह पर बड़ा हो गया एंपैरियल लेगल बोट अच्छे टेम हो जाते शीकार पे मिन जाते अच्छा और यह बात सुनते तो यह एसे प रेत्माल होती है, ठीक है ठीक है, और ये बोड अच्छी टेम हो जाती है, बाद समझ अपने मालिक को समझ थी आ, हरूर चीजों आ हम्यादु प्रशाइब इसक निदाल रह थे थी का और खिलाऊ हो। तो यह से आपको पता चल जाता है कि इसको कितना फीड करना अच्छा यह बिलकुल इनका भी है जैसे पाइफन है और यह सारी चीजे इनको कब फीड करना है यह सारी चीजे आपको पता होती है अच्छा पाइफन की फीड का यह हिसाब किताब होता है कि पाइफन जादा मचछ दॉत जए लोग अमुमन इसे बोलते पाइ्फन का बच्च्च एडूक जए यह समे लगता पान गार यद की ज--" और यह क्या क्खाता है? मट्टी ले तो ऑगेडा में उता है ठैक्ष्ड तो ओ झाले तक्डी सेखे Av açılैर तो फिला गएक मैं जी रेट्स किलाते हैं और अवर ऐसना आगा जी रूंगाभा रहते हैं मैं भी होत में फालो यह और जिर खा आगाफ तो यहां दंद आधीनगे थीक है तो पॉलती है आप खंड़ और अपने लिदा की आपने हैं प्यों सिरों तरह इसको बाहर ले जाने का रहे हैं कि कभी दिल करता हु कि भाहर के लेगी चले जाएं इसकूल में ले चले जाएं जे गया दarten वो कि अच्छपने टीचर ने वजने हाथ में तरी इसके साथ छाफी ने है तोण आँड है जो पालते हैं इसको अगर बाबा छोड़कर आजाएं किसी को दे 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 तो कैसा लगता है बुरा लगता है ना देना नहीं चाहिए ठीक है उसको अपने साथ ही रखना चाहिए तो इसको क्या अपने पास ही रखते हैं साथ ही इसको सुलाते है इसा होता है दिल करता है कभी जो चीज भखी जा सके ना, वो चीज तो रख लेते है तो जो चीज रख नहीं सकते है तो वो तो रखना वियंग है का उसकी लाइफ तो नेचरल लाइफ और ग़रा लाइफ में बना फरत MRI होता है जो पैटे, वो पैटे जो वाल्ड ऐनिमल आते हैं तो वो वाइल्डी रेते तो उनको पैट बनाना जो है वो मुश्किल हो जाता है तो उनकी लाइफ अलग है तो जो रेस्किव में आता है तो छोड़ना ही पता है बिल्कु ठीक है उसके साथ दिल लगी नहीं लगानी पड़ती है और जो शुडू से पैट है हमारा तो वो तो पैट है इसको थोड़ा सुड़ा है उसका मसला नहीं होता बिल्कु ठीक है तो यह वाइल्ड अनिमल्स है और यह लोग रखते भी है और इंके बारे में बहुत सारी मिच्स भी है लोग इससे घखराते भी है लेकिन यह बिल्कुल फेली सेट के उपर पर प्रूम आज़कर इसकी औरम आउड आज़ा है नहीं हैंकि रady नष्कहार आएट कॉनके इनकी यह लिए नस्ले वोग होती जा रही है नहीं है बімतलोब शफ्न नानि पोचा ज़лек करने मतलब जो चीज्या आपको नुक्सान नहीं हिप ओं आप उस सान नहीं की जरुरत ही है यह यह तो कोशि प्रवाल में चले जाए और गल्ती से आ जाते हैं इनसानों के बीश बिश बीश बलकु ठीक है तो यह है जी और यह जो एक यह इसके ओपर काम कर रहा है काफी अर्से से यह वाल डाइनमल्स है और इनको रखा भी है लूने अच्छे से इसको जो है वो इनको लुक आफ्टर यह सबसे जरुओरे है लोग रखते हैं और लुक आफ्टर निकारते हैं में अर्फलय किया है आप रगा मुढु कर्स लेह है अच्छापोरे तो बожеसे दो है विश धायृ पर इसके ने मुचा और लास्टाम डॉग लवर्स जो थे जिनके पास हैं बहुत सारे वो ही चाह रहे थे कि बहुत सारी चीजे हमें जाननी है उसके बारे में तो वो चाहते हैं कि आपसे राप्ता करें जी बिल्कुल हर कोई राप तक कर सकता है जो वाइल अनिमल्स का शोकीन है यह जो डॉग लवर्स है कैट्स वाले होगे और जो चीज इन्फोमेशन चाहिए बिल्कुल मेरे कोई कोई मसला नहीं है तो यह चीजे आराम से मैं बता दूंगा किसी को कोई शू नहीं होगा और ज आपको पता होना चाहिए और सीधी बात है कि यह तो वाइल अनिमल्स हैं हर शक्स इसको नहीं रख सकता यह इसको छोड़ देंगी है इसको थोड़ा सा फ्रीली जो हो करें कि यह अब उड़ किया है असल में अपनी जगा से हटते है ना तो डिस्टरब हो जाते थोड़े से लोगों को जब तक देखेंगे ही तो पता कैसे चलेंगे किस चीज पर मौजू पर बात हो रही है और क्या चीज़ करें यह जरूर यह जरूर को रखें इंसे दोस्ती करें जी बड़े फ्रेंडली है और बहुत सारे चीजों के बारे में जिनका नॉलेज आपके नॉलेज इंसे रापता करें सोचल मीडिया का दौर है सोचल मीडिया के जरीए जो रापता कर सकते हैं इनके बारे में इंफरमेशन आपके लिए जरूर जरूर बताईए का क्यों कुछ लोग लेगा आजाए आप यह नहीं समझें के अनिमल यह बस हम कवर कर लेंगे आप उसे मगर उसे मारें नहीं अपने से दूर कर दें इस घाथ नहीं आपके ऐसा नहीं समझें के अबर वापता को ज़िए जिक हैं कभी कोई कुछ ने किसी को उटक कर दिया को यह बहुत टाइगर भी आपके पास है, मेरे खाल में बैंकॉल टाइगर की एक गोगती बीड आपके अभी आप दिखा रहे थे, यह कहां से आपने पास है वो मेरे पास थे अभी तो फार्माउस में हैं सारे चीजे तो यह चीजे इंपोर्ट होती है बार से इसके प्रोसिज यह कोई भी मगवाता है, इस वज़े से मगवाता है कि हमारे बच्चे जो आगे की नसले इसे देखे लाइव एक्साटी हम किताब उमें कब तक देखते रहें यह मोगा नहीं मिला ही ब्रीट नहीं है यह यह हमारे वाइल अनिमल में आते नहीं है यह बहर से आते हैं तो हम हम इसलिये मंगवाते हैं यह यह बहुihad हमारे क्राची और सिंध के एरिया में तो बहुत जंगलात कम हैं तो पैस बैकू ठी कं जाले जी यह यह ब्हुँत उट कम हैं और एंग उल्स इन 可能 लिगवा न्याम और इस पर अठीक स्ट अर्ट नार्ग करण यह अर्षोग अरू आप फेर आप बुलाए तो ये आज हमारे धर्मियाँ ने एक चोड़ी से बीः की तरफ जा रहा है बद बाद बाद पीस अजिके तो प्रोग्राम का सब्स्टा जारी गाप देखते रहे हैं आप देखते रहे हैं गूँड मॉनिंग कराची वेल्कम बैक पंस अगेन आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची और बेट पर जाने से पहले जी बड़े जबरदस मेहमान हमारे साथ थे बनुक्रम बेटश्य बस्जव चैंगाँ अधर बारुप नत थे वी कराची है अचे उसद्स मेहमान धी जान्दार जान आथ बड़े जान ताउय हैं चेछारी मॉर्क योजाब आद की हुर्टosing अध्यर्कता तरत साथ भी करें धerson करूंगे रहे हैं और आतिफ से बहुत सारी बाते हुई लास्टाइम बहुत सारे सवालात मौसूल हुए थे खावतीन के खास तौर पर डिजाइनिंग के हवाले से जो यह एक्षपेमिंट करते हैं जो फ्यूजन इनों ने इंटिड्यूस करवाएं उन बड़े सफर दस्ते हैं कि हमरा तश्री मौसूल हुए थे और ब्रैंट्च के हवाले से और कुछ लोग ने यह भी पताया कि जो आपके डिजाइन्स हैं मुक्तलिफ जगाओं पर सोशल मीडिया के ओपर नजर आ रहा हैं यह कैचकर रहे तो बड़ा मसला हो गया कि जो डिजाइन्स आप बना रहा हैं लोग तस्व हाँ, इस ने राप्लीज़न लेना है रहा है और जिसने राप्लिका लेना है तो वो लेंगा और दूसरा है के पाकिस्तान के अदर कोई एसा कापी राइट एक्ट है नहीं इसे हैं यहां पर यह है के आप कोई भी चीज देखते हैं आप उसको राप्लिक गरते आ अर जब अब नाम लगाते हैं कि रैपलिका है तो डेफिनिटली जो भी बंदा खरीद रहोता है उसको पता होता है कि यह चीज जो है वो बेसिकली नॉट ता ओरिजनल प्रोड़क्ट इसके अंदर डेफिनिटली कोई ना कोई डिफरेंस होगा इं टाम्स फाब्रिकेशन इं टाम्स अब विंटर इस अल्मोस्ट ओवर और अगला चैलेंज आ रहा है चीज और अबी से हमारे हैं तो स्प्रिंग का जो टाइम है वो थोड़ा सा कम होता है डिरेक्ली हम समर की तरफ चले जाते हैं और डिजाइनर जो वो बिजी हो जाते हैं समर के अवाले से क्या प्रपरेशन हैं बिलबोर्ट लगना शुरू हो गए कंपेटिशन स्टार्ट हो गया है गेम स्टार्ट हो गया है वो दिया आफ तो से दिखें हम डेफिनिटली जो समर पर प्लैनिंग है वो तो हमारे पाइप लाइन में है और उसको इस तरीके से वी आपाउट तो लांच आवर समर प् प्लै विद डिफेंट टाइप फबरिकेशन एंड डिफेंट टाइप अफ इस्टाइलिंग तो डेफिनिटी यह तो हमारा कोर सीजन है और इसके अंदर तो नॉट अनली मुंता इपी टॉक अबाउट जरनल अबाउट अबाउट अधर ब्रैंड अस वेल तो हर बंदा क्यों से इस्टाइल्स हैं जादा फॉलो किये जा रहा हैं सब्मर पर क्योंकि पहले तो हम देख रहे थे कुछ कुछ कट्स पर काम हो रहे हैं तो लॉन में कितना मार्जिन होता है वैसे स्टाइलिंग का यह बताईए कि जो ट्रडिशनल सीदे सीजरे ड्रेस होते वही होते है इसके अंदर भी एक्सपेमिंट हो जाए तो डैफिनिटली आपके पास बहुत मार्जिन है वन यू अग्जिन है वह इस आपको बताया था मैंने आपको जिस तरह सारी एक्स्प्लेशन दी ती रिसंटी आप आइगस आइशोड इन फॉर्म हेर के भाई वी आपको हमारी वह डैकोरेटिड प्रॉडक्ट है उसके अंदर आपके पास ना कर्ट्स और जिस तरह की स्टाइलिंग के मार्जिन ना नहीं होते है बिकाज दोज आर डिफरेंट प्रॉडक्ट और जब आप बात करते हैं कैजुल प्रॉडक्ट की तो कैजुल टोटली डिफरेंट कैजुल के अंदर क्या है कि आप उसको डिफरेंट तरह के से लाइगा आप लांग शिर्ट ले सकते हैं आप उसको फ्रॉक में ले सकते हैं आप उसके अंदर डिफरेंट कर्ट्स दे सकते हैं आप उसको वेस्टर टच दे सकते हैं तो आप उसको आपके पास जब आप बात किरते हैं summer product की और casual product की तो you have enough margin to play with it. तो किसी भी तरह से play किया जा सकते है, वेस्ट टच के अंदर तो किसी भी तरह short-korty भी बन सकती है, even यह के shirt style भी दिया जा सकता है, तो आपके पास margin होता है, सारे experiment किया जा सकते है, फरियल, how do you see के जो काम हो रहा है, कौन से style हैं आप ज्यादा फॉलो करती हैं, आप समझती हैं कि अगर इसके ओपर काम किया जाए, इसको पर्मोर्ड करें तो ज्यादा इसकी आफटेक बढ़ सकती है, इसकी ज्यादा मार्केट के अंदर जाए, वो डिमांड आ सकती है, कौन से style है, क्योंकि आप तो खुद डिजाइनर भी हैं, डिपेंड करता है, पबलिक पर, कि काफी काफी कस्टमर्स ऐसे आते हैं कि हो सड़सफायर नहीं होते, कुछ लोग कुछ कस्टमर्स केते हैं कि यार, प्रिक्वार्म को समझते हैं, डिजाइन किया जाता है, फिर एक प्राब्लम यह होता है कि माशालह, क्यूंकि आप तो खुद मॉडल हैं, उर आतिफ इस बारे में बात कर चुके हैं, कि जनाब बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, फिट रहने के लिए, अगर अच्छा ड्रेस आपको चाहिए, अपर अलगे भी अच्छा तो उसके लिए आपको फुद को जो होता है, क्योंकि लोग ले जाती है, खवातीन खास और पर कोई, जो मैनिकोन लगी होती है, इस पर से ले जाती है, जब उसके वेर करती है, तो कहती है, यह वाली चीज नहीं आ रही है, जो मैं लूस के से करूंगी इसको, तो कितनी इंपोर्टन जोशकी, बहुत है, आपको डायट कॉंचिस तो हो नहीं चाहिए, क्योंकि अगर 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 ड्रेस बहुत करते हैं, और आपने वेर किया, और इसमें आप लग रहो के यार, मैं तो अच्छी नहीं लग रही, मैं तो बहुत मोटी लग रही हूँ, तो पर सैटिस्फाय नहीं होता है, इस पर डिजाइनिंग इतनी अच्छी काश में पहन सकती है, काश में पतली होती है, अभी से सुना था, काश में आप किसी ओफिसर को जब यूनिफॉर्म पहनाते हैं, तो वो वो यूनिफॉर्म पहन के ओफिसर लगेगा, या नहीं लगेगा, तो यह यह चीज बहुत मेंडेटरी है, काश जब आप चाहते हैं, if you want to be fit, or if you want to look smart in every dress, you have to keep your physique smart, और उसके लिए आपक इसके लावा जैसे exercise है, जो कि बहुत मेंडेटरी है, आप अपने वीवर्स को यह चीज जो है, वो different fitness trainer से बताते हैं, तो यह सारी चीज़ें जो होती है, तो इसकी जो है, आपने ख्याल रखना है, summer के लिए तैयारी पहले से होती है, जी, और वेस्ट में जब हम थे तो महा summer के लिए पहले से जो हो fitness plan जो हो तैयार हो जाता था, तो इसकी जरूरत है, जी, ताकि आप style आपके अपर अच्छा लगए, style बड़ा मुश्किल काम है, अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा आप lawn के लावा और क्या क्या चालेंजिस हैं, क् क्योंके business के लिए तनी conducive environment नहीं है, purchasing power भी कम हुई है, हम graph देख रहे थें, जो statistics बताते हैं, capacity कम होती जा रही है, लोगों की, purchasing power कम होती जा रही है, वो market के लिए बड़ा मुश्किल होगा, और फिर plus ये कि competition इतना ज्यादा हो जाता है, तो बहुत margins जो होना शूरू हो जात है, जो basic season, sorry, वो हमारा होता है summer का season, जो कि एक long होता है, जिसके अंदर हो बंदा जो एक खुल के game करता है, अब problem ही आ रही है, कि if we compare current rates with the last rate rates, तो बहुत बड़ा difference है, अब बात वही आ जाती है, कि हमारे पास, जब हम original product बना रहे हैं, तो हमारे पास अपना एक margin है, हमारे अपने एक overheads हैं, जिनको हमें overcome करना है, करना है, बल्को ठीक है, definitely, जब हमें को काम कर रहे हैं, तो यहीं सही सारी चीज़ें पूरी होती है, but on the other end, we have to look at the replication, कि भाई, वहाँ पर किस तरीके से उस चीज़े को कैसे compete करना है, तो in the beginning, होता है यह, कि fabrication के अंदर different modifications की जाती है जिसके different fibers को mix करके prices को कम से कम रखा जाता है, but यह जितनी भी चीज़ें हैं, वो basically categorize कर दी जाती है, based on the market, अगर आप देख रहे हैं कि आपने एक mediocre class को touch करना है, एक lower class को touch करना है, और एक elite class को touch करना है, तो हर class के लिए फिर आपको different fabrication, different styling, सारी चीज़ें उस तरीके से बना नहीं पढ़ती है, because जितना आप गुर डालते हैं, उतना मीठा होता है, तो definitely prices का यह challenge तो फिर इसी तरीके से cover होता है, but at the moment, we are at the beginning of the season, और इसमें चीज़ें, prices, क्योंकि सबसे पहले बात ही होती है, कि हमें customers का mind भी बनाना पड़ता है, because when you go for the up prices, पहले तो customer उसको copy नहीं कर पाता है, आप उसको convey करते हो, उसको convince करते हो, फिर जब वो एक prices range के अंदर अपना mentality को match कर लेता है, तो then फिर आप अपनी bulk production को उसी तरीके से start करते हो, I mean, you cannot do like this, के आपने एक चीज़े, आप, if you think के यार यह price range आएगी, but on the other end, आपका competitor को यह और innovations करके, उस price range से नीच कोई चीज़ लेकर आगे, तो definitely, आपको जो पूरा season है, वो spoil हो जाता है, from the beginning, very beginning, तो, अभी तो, I guess, it's a crawling stage, before we are going on the running stage, तो, hope for the best के, यह जो चीज़े हैं, price challenges के, जो हमारे सामने हैं, issues, we will definitely overcome that. अच्छा, एक चीज़ और आतिफ जिसके हवाले से हम बात कर रहे थे, कभी एक serious concern बन गया, कुछ लोगों की business strategy ऐसी रही, कि उन्होंने brand establish करने के लिए, बहुत सारे tactics की, बड़े उनकी favor मेरा हैं, कुछ है, आपको पता है, मीडिया में दोस्ती थी, कुछ awards मिल गया है, कु इजार होता है, पहले वो एक होता ताब, तीन-तीन volumes आना शुरू होगा है, ऐसे competitor market में होंगे, उनको कैसे meet करेंगे, जाने जिसको, देखें, हमें हमारे पास different, if we are talk about, if we generally talk about the Pakistani market, तो हमारे पास जो है ना, वो different classes हैं, जिनको हर बंदा target करता है, आप जिन brands की बात कर रहे है जिस तरीके से बात कर रहे हैं, देखें, उनकी एक different class है, जिसको आप वो target कर रहे हैं, अब होता क्या है, कि हर एक की अपनी product की classification, अपनी specialities होती हैं, हर एक की, हर different brand की, कोई किसी का कपड़ा बहुत अच्छा है, किसी की color matchings बहुत अच्छी है, किसी की decoration बहुत fine है, या किस किसी कोई कपड़े, किसी भी volume के अंदर कोई new innovations है, जो कि customers को attract करती है, तो उससे पहले ही होता है, कि आप को basically जो है ना, वो किसी एक particular market को target करना होता है, कि यह मेरी particular main market है, जिसको मैं target करता हूँ, और again, जो price range है, that counts a lot. तो यह तो हमारे हैं बड़ा मुश्किल काम हो गया है, costing करना, यह कैसे manage हो रहा है, क्योंकि आप देखें कि हमारे हैं, अगर कोई चीज final product आती है, finish product आती है, जैसे कपड़ा हमने यहाँ पे import कर लिया, जो कोई dress one के तयार होती है, हमें तमाम चीज़े उसके अंदर incurred करनी होती है, उसके अंदर बिजली का bill भी शामिल करना है, labor भी, charge करनी है, सब कुछ करनी है, तो यह cost effective हो जाएगा, बहुत high हो जाएगी इसके price तो, इसको कैसे maintain रखना है, अपनी market को, need को भी समझना है, अब अगर बे minimum cost भी अगर उसकी निकालें, तो एक average, एक middle class, lower middle class की range से जाता जा रहा है, ऐसी situation में क्या कर रहा है, देखें, ऐसी situation में तो यह सबसे जो main impact पढ़ रहा है, वो definitely manufacturer को पढ़ रहा है, ठीक है, manufacturer का जो अपना एक margin है, वो reduce हो रहा है, day by day, ठीक है, अब उसमें क्या होता है, कि चीजें जो cover की जाती हैं, वो cover की जाती है from quantity, ठीक है, क् क्या जितना आपका less margin होता है, उतनी आपको quantity high करनी होती है, in order to overcome your overheads, अब जब यह चीजें इस तरीके से चल रही हैं, तो उसके लिए आपको strategies बवारानी बढ़ती हैं, कि you have to look for the more market, for the more areas, for more people, ताके आप जो है, वो अपनी quantities को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों तक पहुचाओ और आप इस तरीके से अपनी जो overheads हैं, वो overcome कर, तो at the moment, like I said earlier, हमें तो यह challenges हैं at the beginning of this season, but we are hopeful के हमें basically एक awareness देनी है, एक communication देनी है, through our proper channels, till the end user, के देखें, यह अब new prices हैं, यह सारे challenges हैं, और जो इस वाक overall एक generally if we talk about जो एक inflation का एक issue चल रहा है, overall normal, तो I guess जो हमारा एक end user है, उसको इस बात की, वो इस बात को realize करता है, के जो भी अब new चीज़ आ रही है, not only in clothing, in other sectors as well, वहां पर prices जो हैं, वो definitely would not be the same as earlier. बिल्कु ठीक है, एक season से दूसरे season में बहुत prices के उपर फर्क पड़ेगा, यह चीज़ को भी आपने ख्याल रखना है, वरना ऐसा होता है, हमेशा कि हम देखते हैं, खावातीन कहते हैं, जी last time लेकर गए तो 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 इतनी की मन्तिया, आपक्यों इतना इजाफा हो गया, व बहुत short period of time में जहां, हर market में हम बताते हैं, कि आप चीनी, आर्टा और इस तरह की चीज़े लेने जाएं, जिसके उपर 100, 115% तक का इजाफा हुआ, commodities की prices में, तो यह fabrication में भी और plus यह stitching में भी इसी तरह की तमाम चीज़े हैं, इसकी cost बड़ी है, और इसका फर्क अब नज पहना है, क्या फीड़ी करना कैसा लगता है, क्या feedback मिलता है, जब चैरी करती हैं, ड्रेसे मुंता के, और जब लोगों में जाती हैं, क्या feedback आ रहा है? अच्छा मिलता है, क्यूंकि काफी जो खावतीन होती है ना, वो light fabric से बहुत अट्रैक्ट होती हैं, बहुत ठीक है. के बाइब करूं या फिर में जले जाओ तो मुझे बहुत अच्छी कमिट जा रहे होते हैं किसका फैबरिक पहना वाई अच्छा है अच्छा बहुत अच्छा का आज कर देखा इतना वेर गए घर घर ती है उनके लिए तो इस अच्छा आ रहा होते है कि यह लगना चाहिए के लिए आज कल में देख रहा हूं ट्रेंट चेंज हो गया है कि जी एक ड्रेस है वो हर जगा इस्तमाल भी हो जाता है जो आफिस गोर्ज वह पर यूज कर लेती है जो जना पार्टी में जाना है वहां पर भी उज़ जाता है तो यह मुझे डिमेंशनल हो गाएं अब तो डि बढ़ए में जा रही हो यह मुझे थोड़ा बहरा होना चाहिए थोड़ास अच्छा लगे वड़ काफी जो खवातीकों कैती हैं कि यह इदर भी पहन लिया इदर भी पहन लेते हैं कोई नी कोई नी कोई नी कम निकल जागए ठीक है ऐसा ही होता है जि बढ़कु जी चीजों को देखना भी है नीट को भी समझना है जैसे भी बात हो रही थी फरियाल से के वो बड़े स्पेसिफिक ड्रेसिस हुआ करते थे वो शादी वाला सीजन तो आइ तिंग अल्मोस्ट ओवर तो खर नहीं होता लेकिन थोड़ा सा जो है वो ट्रेंड में कमी आ जाती है अ अब समर की तरफ जाना है तो समर के अंदर भी क्योंके वेडिंग बगर तो उस वक भी रहती है ये बड़ा चैलेंज होता है कि आपने फैबिक भी हलका इस्तमाल करना है और जैसा भी इनोंने कहा कि भरावा भी नज़रा है इसको कैसे इंफ्यूज करते हैं किस तरह बनाते है देखें इसको जो फर्याल ने ड्रेस पइना वह ये मुं नहीं है और अब याप इस ट्रेस को अगर परड़िक लिगों की गोर से देखते हैं तो हमने इसको जिस तरह के से फर्याल ने एक चीज़ एक्स्प्लें की कि बेसिकली दो फैक्टर्स है एक फैक्टर्स तो जिस जब कोई इस तरह के occasions आते हैं जिसमें आप कोई चीज़ें पहननी है तो you will go for the semi-formal look. ठीक है. अब क्या है? उसमें आप ये देखें, ये जिस तरह की product है, हमने इसके दुबटे के ओपर बहुत हैवी एंपर दुबटा दे दिया. और इसमें हम different innovations जो हैं वो लेकर आते हैं, like कभी हम इसके अंदर handwork दे देते हैं, कभी हम इसका trouser normal cotton से हटाके उसको जामा वार के अंदर दे देते हैं. अब जब इस तरह की product आती है तो वो basically up to the customer. ठीक है. They can go for the casual and for the party and not for the party. Definitely for party you have some different sort of product which you need to wear. But for the formal and office, office juice जो है, जो casual जो है, वो आप इस तरीके से चीजों को जो है, आप आप वो cover कर लेते हो. अगर आपने किसी शाद, particular शादी में जाना है तो वो तो definitely बिलकुल एक अलग्ट है. अलग्ट है. उसमें तो they have to, जिस तरह आपने सुना होगा के बरफानी रीच को, I am really sorry for जो आपने सुना है, तो इस तरीके साइगे सुना है, जिस जर भी में लगती होगी. ऐसा होता है, ठीक है. नहीं, रूफेशन के ओपर actually compromise नहीं करती है, इस वज़ा से चब वो डेरिंग होती है, और इस काम के ओपर चब वो कर लेती है, सर्दी चाय किनी भी हो, लेकिन स्ट लोगों ने वो वो कलर्स भी वेर किया, जो पहले कभी नजर नहीं आते थे बड़े फ्रीक्वेंटली, तो यह के सर्दियों के अंदर तो माजन हो जाता है, समर के अंदर बड़े लिमिटेड हो जाते है, डार्क कलर्स को लोग अवाइड करना शुरू कर देते हैं, डिजा आपने एक चीज़ कही है कि अब कस्टमर की डिबांड है फूर नियू कलर्स, जिसे अग्जामपल, अगर आप नेवी कलर की बात करते हैं, या पिंक की बात करते हैं, या इस तरह के और कोई और आप एक दो लाइट कलर्स उठाते हैं, तो उसमें भी ना कस्टमर को आप उ हमारे पास एक लिमिटेड कलर रेंज है, जो के हमें अपनी हर प्रोड़क्ट के अंदर लाँच करनी है, और हमारा एक लॉंग सीजन आता है, जिसके अंदर हमें इस सारी चीज़ हैं टेके चलनी है, तो वाट वी आ दूएंग अगर हम कोई एक पर्टिक्लर कलर शेड उठ आतिफशाज यहां पर मौझूद हैं, गुफ्तगू हमारी जारी है, एक छोड़ी सा ब्रेक के लिए खा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे गुफ्तगू, और कोशिश के करते हैं, हमारे जो कॉलर्स हैं, उनको भी मौका दें, प्रोग्राम में शामिल करें, वो वोड़ी सागीनी वोचिंग प्रोग्राम, वुड मौनिंग कराची बेक पर जाने से पहले बात हो रही थी, कुछ खवतीन के हवाले से, डिजाइनिंग के हवाले से, खास और पे, स्टाइलिंग के हवाले से बात कर रहे थे, बहुत सारी चीज़ ने जिसके पर गुतकू ह और बहुत सारी बात करना, बात ही है, बहुत सारे परगमात मौसूल रहा है, लास्ट टाम में प्रोग्राम किया था, खावतीन के खास और पे, स्टाइलिंग और डिजाइनिंग के हवाले से, बहुत सारे परगमात हमें मौसूल हुए थे, महरा जी, आतिफ शाइजाद तो पेज मुझा का है जिसके पर यह सारी चीज़े देख सकते हैं जाकर फाइब्रिक्स के नाम से पेज तो हमारी जो भी रिसेंट टॉण्चिंग होती है वो जो भी अपडेट्स होती हैं यह लाग्ति हैं फेस्बूक पेज पर जो है वो देते रहते हैं ठीक है जी तो इसको पर सारी चीज़े अवेलेबिल हैं, आप जाकर चर्वस्ट को अद देख सकते हैं, देन विया फर्याल महर यहां पर मौजूद हैं, जो कि ब्यूटीशन भी हैं और इसके लावा भी और बहुत सारे काम करती हैं, जैसे ब्रैंड को अंडॉर्ज भी कर रही हैं और खुद जो ह सबसे मुश्किल काम ऑईली स्किन वालों के लिए, यह सबसे बड़ा प्रावन है, बिल्कुछी है, लेकिन ऑईली स्किन सबसे अच्छी होती है, क्योंकि वह जल्दी बूरी नहीं होती है, इस पर एजिंग नहीं रिंकल्स नहीं आते हैं, एक्नी का मसला होता है बट वह लेकिन अब जो आ रहा है, समर तो उसमें यह है कि क्या खवतीन को सबसे पहले करने की जरूरते खास और पर हमारे हैं खवतीन घबराती हैं, टैनोने से घबराती हैं, यह बड़ा मसला है, हम लोग तो टैनोने के लिए भाग रहे होते हैं, इंदोर सन ब्लॉक की जरूरत है सन ब्लॉक को खवतीन को खास और पर कॉंचा सन ब्लॉक अच्छा होता है स्किन के लिए, यह सबसे भी इस्पिसिफिक ब्रैंड के बारे में आप किसी बता रही हैं, यह यह वी प्रोटेक्टेड जितने भी होता है, इसमें भी बहुत सारी चीज़े हैं इसके पर इंशालल तरीके से तो इसके लिए अलग अलग प्रोटेक्ट होती है, इसका ख्याल रखना जरूरी है, यह यह वी इंपॉर्टन चाहे ओईली स्किन हो, जैसा अपनी आंग रहा है, बहुत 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 जरूरी है, समर में खास आप पर स्प्रिंग बहुत की शॉर्ट परियॉड के लिए आता है, इसलिए तो हम तो तो तैयारी करते हैं यह डियरेक्ट समर की तैयारी, यह विंटर के बाद फॉर्ण से समर स्टार्ट हो जाता है, यह वी इंपॉर्टन, मेकप के हवाले से क्या कहना चाहेंगी, किन चीज़ों का ख्यार रखना जरूरी है, बहुत सारी ऐ स्टिक्स बाध ऑच्छा है उसके लिए ग्युण का तै क्योंकि बःदर आ एक लिए ती बेस्ट और नहीं होता स्टिक्स के लिए अच्छा है, तो प्टुक्च से लिए जाधा प्रूडका जादा मैं होता है यह फिर्या स्टिक्स डिए यह रहता है कि ये जो डिजाइन्स हैं खास और पर केरी करना बड़ा मुश्किल होता है टाइम्स लोगों के लिए लेकिन वो पहने का क्योंके शौक भी रखते हैं वो समर का टाइम पिरियड बहुत ज्यादा होता है उसमें भी लोग आपने का खावतीनी स्टाइल के ओपर कंपरमाईज जिन नहीं करती तो एक्षपरिमेंट करता है डिजाइनर के ऐसे भी ड्रैसे बना देता है और फिर जब वो चल निकलते हैं लोग खरीद ही लेते हैं तो बहुत सोचता है कि आरे इस तरह भी जाना चाहिए ऐसा होता है इतिफाक? देखें ऐसा इतिफाक तो डेफिनिटली होता है अब कस्टोमेर्स की एक्चुली रिक्वार्मेंट ये कि उनको निव से निव चीज चाहिए तो ठीक है? तो उसके लिए हो गए जिसके बाद आप उस चीज से भूर हो जाओगे तो उसके लिए यह है कि आप निव से ने चीज़ें ट्राइगरते हैं अभी रिसेंटली हमने जो अपनी लास्ट प्रोड़क्ट लाँच की थी तो बेह लिए है तो इनके नेम उफ जरिश और वह जामावार ट्राउजर के साथ थी अच्छा अच्छा बाद बाद विर्यू इकस्परिम्ट वर्यू जो होते हैं यह वैडिंग प्रोड़क्स के साथ होती यह बट हमने उसको मर्च किया हमने एक वैडिंग प्रड़क की स्टाफ को ठाकर हमने एक कैजूल प्रड़क के अंदर मर्च कर दिया लिग ठीक है I mean in the beginning we were very upfront के यह एक्सपरिमेंट कर तू लिया है कहीं यह गले में आज है to be very honest yes but honestly speaking जो response हमें मिला that was beyond our expectation like I said customers new cheese demand करता है तो इस चीज़ के बाद काफी हमारा होसला बढ़ा है right और जिस तरह हम जो एक मेरा एक जो innovative माइंड है उस पे मुझे काफी एक response जब अच्छा आया तो मैं काफी मतलब मेरी जो एक एक कह सकते हैं आपके moral मेरा और हाई हुआ है definitely I would love to know कि सबसे ज्यादा weird experience कौन सा था जिसके बारे में सोचा था कि ये मैं खलत कर रहा हूँ ऐसा नहीं हो सकता कि इसको accept करें market लेकिन वो भी accept कर लिया और बहुत अच्छा उसका result रहा है ऐसा कभी इतिफाक हुआ है दिखें ऐसे बहुत सारी चीज़ आपके लिए बड़ी प्राइटिविटी है और होती भी है यकिन ये पाट अफ क्रेटिविटी है लेकिन वो लोग समझेंगे कि शायद इसने ऐसे ही जो वो लाँच कर दिया था लेकिन ऐसा नहीं एक्स्पेर्मेंटल लोग पड़े होगा ये सबसे अची चीज़ है अफर वेरी लॉंग टाइम पहली दफा में देख रहा हूं कि खवतीन एक्स्पी है जो ट्रडिशनल वेर थे डिजाइन से उससे हटके काम कर रही है यानि कि अगर माईयों का कोई जोड़ा बनाना है तो वो येलोई थीम के अपर होगा सिर्फ येलोई इसके अंदर होगा अब वो ट्रेंड चेंज होता जा रहा है तो एक अच्छी चीज है थोड़ा सा मेंड़िट खुल गया है डिजाइनर के लिए थोड़ी सी इस हो गई आज से आप आठ दस साल पहले तक वो फैब्रिक्स यूज करते रहें और वो फैब्रिक्स अब इस साल जो है वो मार्किट के अंदर इन होंगे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इसके ओपर वर्किंग कर रहे हैं और इस पर भी डिसकुशन चल रही हैं कोई भी अगर डिज होती है जो कि ऑन रिसक होती है तो इस तिल अंडर डिसकेशन बट जो एक चैलेंज सामने है उस सिलसले में यह सारी चीज़े हैं कि डेफिनिटली वहाएंगी रहा सवाल आपका कि जिस तरह आपने कहा कि कलर्स के उपर जो है वो एक पर्टिक्लर पहले लोगों का एक मेंट अगर मैं अगर एक पर्टिक्लर फंक्शन रटेंड कर रहा हूं और मुझे तीन चार कंटीनिवटी में और मेरे वही फैमिली मेंबर्स हैं जो कि उस चीज़ पर चलते आ रहे हैं तो डेफिनिटली आइपल नॉट गो फो फो देसें कलर अगें एंड अगें तो बिलकुछ सारी बाते पताचलती है कि स्टायलिंग के हवाले से डिजाइनिंग के हवाले से खाफ और पर इंके ब्रैंड मुझे हैं तो सबसे इंप्रण्ट चीज़ ऑी जो बंगन से कॉलिटी के ओपर कॉंप्रमाइज से नहीं करते हैं इंश प्टोड़े से पैसों के लिए जो इन् अपूर्ट कर सके, लकिए जो अपूर्ट कर सकते हैं, वो अטलीस्ट इन प्रोड़क को आप ना करें, अच्छी प्रोड़क की तरफ जाएं, क्युलिटी प्रोड़क की तरफ जाएं, जो उन्होंने eh recreate Saks के प्रकार को अपना के लाएंगे, और airplane cross mein वो चीज नहीं आती, तैंक्यू सोभी मैंच बहुत शक्रिया आप भी हमारे साथ प्रोग्राम में रही और ब्यूटी के हवाले से और बहुत सारी चीज़ हैं इन्शाला आने वाले प्रोग्राम में जो फ्रीक्वेंटली आपको बलाते रहेंगे तो डिसकस करते रहेंगे यहांपे आपसे अजासabenी होगी प्रोग्राम का वक्त यहांपे खक्तम होगिए कल इन्शाला आपसे त tạiबारह प्रोग्राम में मुलाकात होगी प्रोग्राम के हवाले से फीड़बैक आप हमें जरूरता है फिस्बुक पर पर प्याज़ हमेंगे बैक्र अचीक पिरमे स्कते झाल